अपराधियों के खिलाब सीतापूर पुलिस का चल रहा लगातार अभियान। आज थाना सदरपूर के अंतरगत एसोजी टीम और थाना सदरपूर की पुलिस को एक बड़ी सफलता हासिल हुई है। पुलिस को अन्य जानकारी प्राप्त हुई जिसके आधार पर पुलिस टीम के द्वारा जिसमें आएसोजी की टीम और थाना सदरपूर की टीम शामिल थी। इनके द्वारा एक चेकिंग यहां चौकी दिवियापूर के अंतरगत लगाई गई थी। यहां पर दो अपराधी जिनमें से एक का नाम इसरार है और एक का नाम किशोरी है। दोनों के ऊपर 25 यहां रुपए का इनाम है। यह दोनों एक बाइक से जा रहे थे जब इनको रोगने का इशारा किया गया। तो इन दोनों के द्वारा लगातार पुलिस टीम पर फाइरिंग की गई। पुलिस टीम के द्वारा कवर लेते हुए इनके ऊपर जवावी फाइरिंग की गई। जिसमें यह दोनों बदमाश घायल हुए हैं दोनों को गिरिफतार कर लिया गया है। इनको अभी इलाज के लिए अस्पताल भीजा गया है। पुलिस टीम में भी जो हमारे सिपाही थे इनके द्वारा बहादरी से इनको गिरिफतार करते हुए इनके पास से एक बिनानमबर की मोटर साइकल, दो अवैद, सस्प्र, कुछ चले हुए कार्टूस और कुछ जिंदा कार्टूस बरामत किये गए हैं। साथ में 15,000 रुपए नकत बरामत किया गया है। इन दोनों अपराधियों के ऊपर जल्द ही नियायले में पेश करते हुए कारवाई की जा रही है। साथ में आगे इनके ऊपर गैंग्श्टर की कारवाई की जाएगी। लगातार जनपद सीतापुर के पुलिस के द्वारा इस तरह के अपराधि जो जनपद में कानून विरस्था को बिगाड़ने का काम कर रहे हैं। उनके विरुद्ध कारवाई आगे भी जारी लगाई आगे।